हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम ताज़ा मटर की मखनी सब्ज़ी बनाने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप आज मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए। हमने एक पैन लिया है। पैन में हम टू टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें हम जीरा डाल देंगे। एक छोटी चम्मच हमने जीरा लिया है। एक चुटकी हमने हींग लिया है, हींग डाल देते हैं। आधा इंच का टुकड़ा हमने अदरक पेस्ट बनाया है, अदरक पेस्ट डाल देंगे। भून लेंगे अच्छे से। एक हरी मिर्च ली है हमने, उसको कट किया है। एक छोटी चम्मच हमने हल्दी ली है, हल्दी डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हमने लाल मिर्च ली है, लाल मिर्च डाल देते हैं। और धनिया पाउडर भी डाल देते हैं। भून लेंगे अच्छे से। दो टमाटर का हमने पेस्ट बनाया है, दो टमाटर डाल देते हैं। टमाटर को हमें तब तक भूनना है, तब तक ऑयल अलग ना हो जाए। गैस की फ्लेम हमें सिम ही रखनी है, सिम फ्लेम पे ही हमें इसको भूनना है। टमाटर हमारा भुन चुका है, हमने एक बाउल ताज़ा मटर ली है, ताज़ा मटर डाल देंगे इसमें। मिक्स करेंगे। दो तीन मिनट हम इसको ढककर पका लेंगे। तीन मिनट हमारे हो चुके हैं, अब हम मटर को चेक कर लेते हैं। इसमें हम नमक डाल लेंगे। एक चम्मच हमने नमक लिया है और आधी छोटी चम्मच हमने गरम मसाला लिया है। गरम मसाला भी डाल देते हैं। एक चम्मच हमने धनिया पत्ती ली है, धनिया पत्ती डाल देते हैं। हमने पैन दूसरी गैस पर रख दिया है। तब तक हमने एक छोटा पैन ले लिया है। इसमें हम एक इंच बटर का टुकड़ा डालेंगे। इससे और ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी मटर मखनी। बटर हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच डाल देंगे बेसन। बेसन को अच्छे से भून लेंगे। बेसन से मटर मखनी का टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा और मिक्स कर लेंगे अच्छे से। बेसन भुन गया है, बेसन में से भी खुशबू आने लगी है। बेसन हम मटर में डाल देंगे। आधा कप हम इसमें पानी डाल देंगे। अगर आप सूखी बनाना चाहते हो तो पानी ना डालें। आप पानी ज़्यादा भी डाल सकते हो, एक कप भी डाल सकते हो जितनी आपको पतली रखनी है। अगर आपको सूखी मटर मखनी बनानी है तो पानी ना डालें और ग्रेवी वाली बनानी है तो पानी डाल सकते हैं। पानी डालने के बाद हमने दो मिनट और पका लिया है। अब मटर मखनी हमारी सर्व करने के लिए रेडी है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं और बाउल में सर्व कर लेते हैं। मटर मखनी हमारी सर्व करने के लिए तैयार है। रोटी के साथ या फिर चावल के साथ या फिर पूड़ी के साथ आप इसको बनाकर एंजॉय करें। Thank you for watching.